चलिए तो जानते हैं कि हमारी रियासत यानी Maharashtra का वजूद कैसे हुआ, कब हुआ और इस रियासत में कौन से लोग रहते हैं और ये किस ज़बान का इस्तेमाल करते हैं। एक मई 1960 को हमारी रियासत की बुनियाद पड़ी। रियासत Maharashtra की बुनियाद यहाँ की बोली जाने वाली ज़बान यानी मराठी की तर्ज पर पड़ी है। यहाँ की जो अक्सरियत लोग हैं, यहाँ के जो रहने वाले लोग हैं, ये मराठी ज़बान बोलते हैं और हमारी रियासत की जो ज़बान है, हम जिसको बोलते हैं कानूनी ज़बान बोलते हैं, वो भी मराठी ही है। रियासत में अगर आप देखें तो रियासत के बहुत सारे अलग अलग हिस्से हैं, जैसे कि सतह मुर्तफ़ा इलाका, कोकण का इलाका, सतपुड़ा का इलाका, विदर्भ, खानदेश, इसी के साथ साथ में मराठवाड़ा, ऐसे बहुत सारे अलग अलग इलाके हैं। अब जैसे कि ये सब अलग अलग हिस्से हैं, इलाके हैं हमारे रियासत के, तो यहाँ पर सब जो लोग हैं यानी कि अलग अलग इलाके के लोग अलग अलग ज़बान का इस्तेमाल करते हैं। बोलते सब मराठी ही है, मगर मराठी के तलफ़्फ़ुज़ में फ़र्क है। जैसे कि हमारे खानदेश में मराठी मराठी का एक वर्जन है ऐरानी, यानी खानदेशी ऐरानी, इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। मराठवाड़ा, मराठवाड़े के बारे में ये कहा जाता है कि सबसे अच्छी और साफ मराठी जो है मराठवाड़े के लोग कहते हैं। इसी के साथ साथ में जो लोग विदर्भ में रहते हैं उनका जो मराठी का तलफ़्फ़ुज़ है वो थोड़ा अलग होता है। जैसे हमारे Maharashtra के अलग अलग हिस्सों में रहने वाले अलग अलग लोगों की ज़बान का तलफ़्फ़ुज़ अलग अलग है, वैसे ही हम लोग त्यौहार भी अलग अलग मनाते हैं। जैसे कि अगर हम कोकण की बात करें तो यहाँ पर नारली पूर्णिमा, गणेश उत्सव, ऐसे त्यौहार मनाए जाते हैं। अगर हम सतह मुर्तफ़ा इलाके की बात करें तो यहाँ पर ईद और बकरीद तो हम पूरे Maharashtra में जो है हर जगह मनाई जाती है। इसी के साथ साथ में हमारा दिवाली, बैल पोला, ऐसे त्यौहार जो है हमारे सतह मुर्तफ़ा इलाके में मनाए जाते हैं। इसी के साथ साथ सबसे ख़ास बात, जैसे कि हमारे जो कौमी त्यौहार है यानी पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी, ये दोनों त्योहारों को हमारी रियासत के तमाम लोग बहुत ही खुश खुशहाली से मनाते हैं। वो फिर किसी भी मज़हब के हो और वो फिर किसी भी इलाके के रहने वाले लोग हो, वो बड़े ही इसको खुशी से मनाते हैं। अगर हम गौर से देखें तो हमारी रियासत में बहुत अलग अलग ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, अलग अलग इलाके हैं।
मगर हमने क्या करना चाहिए, चाहे वो शख्स किसी भी इलाके का हो, किसी भी ज़बान को बोलना वाला हो, हमने उसका इस्तकबाल करना चाहिए, यानी कि उनके साथ में दोस्ताने से और मिलजुल कर रहना चाहिए, फिर वो चाहे किसी भी मज़हब का हो और किसी भी और किसी भी इलाके का रहने वाला हो। इसी के साथ साथ में जैसे कि हमारे Maharashtra में जो अलग अलग इलाके के लोग हैं वो मराठी बोलते हैं, हमारे Maharashtra में बहुत ज़्यादा जो है आदिवासी लोग भी रहते हैं। ये लोग भी अपनी किस्म की यानी आदिवासी ज़बानें बोलते हैं जो कि मराठी से बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। तो हमने इनका भी इस्तकबाल करना चाहिए और इनके हाथ में मिलकर रहना चाहिए।